तो आज के लेक्चर में बात करेंगे हम units and different types of units. तो units क्या होता है और units के कितने टाइप होते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि units होता क्या है। तो कोई भी चीज़ जब हम लोग measurement करते हैं तो उसका एक unit होता है। जैसे हमको कपड़ा measurement करना रहता है या वेलोसिटी measurement करना रहता है या डिस्टेंस measurement करना रहता है तो उसका एक unit होता है। तो जैसे चीनी हम लोग को लेना है एक के जी, तो केजी जो है वो उसका unit है, केजी जो है वो unit है उसका। तो और जैसे कपड़ा लेना है तो बोलते हैं ना कि एक मीटर कपड़ा दीजिए, दो मीटर कपड़ा दीजिए। ये वेलोसिटी measurement करना रहता है तो बोला जाता है ना कि वेलोसिटी हम लोग मीटर पर सेकंड में मेजर किए। तो उसी टाइप से जो है हम डिस्कस करने वाले कि units होता क्या है। ए फिक्स्ड अमाउंट और number used as a standard of measurement is called unit. A unit of measurement is definite magnitude of quantity. Unit जो होता है वो फिक्स्ड अमाउंट होता है measurement करने के लिए, जो कि स्टैंडर्ड फॉर्म में यूज किया जाता है। जैसे आपको बता दें कि लोहे की जो रहता है ना वो गोल जैसा, जिससे कि हम लोग एक के जी चीनी measurement करना रहता है, तो वो इधर एक साइड वो रखते हैं तराजू पे और दूसरे साइड जो अमाउंट हम लोग को measurement करना रहता है उसको रखा जाता है। तो आपको डाउट नहीं होता है ना कि इसमें एक के जी से कम है, तो वो जो है वो एक स्टैंडर्ड अमाउंट है, स्टैंडर्ड मैग्नीट्यूड है, तो उसी के थ्रू हम लोग measurement करते हैं। तो ये इसको हम लोग जैसे चीनी measurement करना रहता है या दाल measurement, आलू measurement करना रहता है, तो वो सब measurement जो है हम हमारा केजी में होता है। तो केजी क्या है हमारा units है। और जैसे डिस्टेंस measurement करना है, बीस मीटर डिस्टेंस, एक किलोमीटर डिस्टेंस, तो मीटर और किलोमीटर जो है ये हमारा क्या है units है। तो और जैसे कपड़ा, एक मीटर कपड़ा, दो मीटर कपड़ा, हम लोग जब जाते हैं दुकान में ना तो बोलते हैं ना कि एक मीटर कपड़ा, ऐसा तो नहीं बोलते हैं कि दो के जी कपड़ा दीजिए या पाँच एम्पियर कपड़ा दीजिए, ऐसा तो नहीं बोलते हैं। हम लोग बोलते हैं कि एक मीटर कपड़ा दीजिए और एक के जी चीनी दीजिए। तो केजी, मीटर, मीटर पर सेकेंड, ये सब क्या है unit है। तो unit क्या होता है उसके बारे में हम जानते हैं। A unit of measurement is definite magnitude of quantity. Quantity जो होता है उसका डिफिनिट मैग्नीट्यूड होता है, तो उस जिसको हम लोग मेजर करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं units. A fixed amount, a fixed amount और number used as a standard of measurement is called unit. A unit of measurement is definite magnitude of quantity. तो इसको हम लोग units बोलते हैं। डिफिनिट क्वांटिटी जो होता है और जो हम लोग measurement करने के लिए स्टैंडर्ड यूज करते हैं, स्टैंडर्ड अमाउंट, उसको हम लोग बोलते हैं units. तो अब डिस्कस करेंगे types of units, कितना टाइप्स का units होता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमारा नेक्स्ट है types of unit. Types of unit, unit जो है वो दो टाइप से होता है, एक फंडामेंटल unit होता है, एक derived unit होता है। तो फंडामेंटल unit किसको बोलते हैं वो हम लोग चलिए जानते हैं। तो fundamental unit, the unit of fundamental physical quantity is called fundamental unit. The fundamental physical quantity last lecture में हम लोग जो डिस्कस किए कि फंडामेंटल क्वांटिटी, तो फंडामेंटल क्वांटिटी क्या हो, जो किसी दूसरे क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करता, वो सेल्फ डिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट रहता है, उसको हम लोग बोलते हैं फंडामेंटल physical quantity. और फंडामेंटल क्वांटिटी जो है उसका जो unit हम लोग जब लिखते हैं, राइट करते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं fundamental unit. The unit of fundamental physical quantity is called fundamental unit and they are not depend upon any other units, these are perfectly independent. और जो है वो दूसरे units पे डिपेंड नहीं करता है। सपोज अभी आपको हम बता देते हैं कि लेंथ, तो लेंथ का unit क्या है, मीटर है। और मास, मास का unit क्या है हमारा, केजी है। तो ये सब किसी पे डिपेंड तो नहीं कर रहा है, इसका खुद का unit है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं फंडामेंटल unit. जो वैसा unit जो किसी दूसरे अमाउंट ऑफ unit पे डिपेंड नहीं करता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं फंडामेंटल unit. तो फंडामेंटल unit जो है वो हमारा कितना टाइप्स का होता है, वो सेवन टाइप्स का होता है। और उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और सिंबल के बारे में और इसका unit क्या होता है वो भी डिस्कस करेंगे। There are the seven fundamental units, quantity, unit and symbol. तो लेंथ जो है, लेंथ को एल से डिनोट किया जाता है और इसका unit जो होता है वो मीटर होता है, जिसको, जिसका सिंबल एम होता है। जैसे कहीं पर भी हम लोग लिखते हैं ना कि पचास मीटर, तो पचास मीटर को फिफ्टी एम लिखते हैं, तीस के जी, थर्टी के जी, के जी लिखते हैं। तो ये सब इसका unit है और सिंबल है। टाइम बोलते हैं ना कि तीस सेकेंड, थर्टी सेकेंड, तो थर्टी एस लिखते हैं। तो उसी टाइप से हर एक का एक सिंबल होता है unit का। तो लेंथ, लेंथ का unit क्या होता है, मीटर, इसको एम से डिनोट करते हैं। मास, मास का unit क्या होता है, किलोग्राम, इसको केजी से डिनोट करते हैं। टाइम, टाइम का unit क्या होता है, सेकंड, इसको एस से, स्मॉल एस से डिनोट करते हैं। टेम्परेचर, टेम्परेचर का unit क्या होता है, केल्विन, इसको कैपिटल के से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट हमारा इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का unit क्या होता है, एम्पियर, एम्पियर को कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। अमाउंट ऑफ सब्सटेंसेस, इसका unit क्या होता है, मोल, एम ओ एल ई। तो इसको हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, M O L. Luminous intensity, इसका unit क्या होता है, कैंडेला, तो इसको कैसे डिनोट करते हैं हम लोग, सी डी से।
तो ये जो है हमारा तो फंडामेंटल क्वांटिटी जो है वो सेवन होता है और फंडामेंटल यूनिट भी जो है वो सेवन होता है, metre, kilogram, second, kelvin, ampere, mole, candela. और नेक्स्ट जो है यूनिट का टाइप वो हमारा है derived unit. जैसे सेम जो है वो फंडामेंटल physical quantity जैसे होता है और derived quantity होता है, उसी टाइप से यूनिट भी होता है दो टाइप से, एक फंडामेंटल यूनिट होता है, एक फिजिकल सॉरी फंडामेंटल यूनिट होता है, एक derived unit होता है। तो फंडामेंटल यूनिट हम डिस्कस कर चुके हैं और उम्मीद है आपको समझ में भी आ गया होगा। अब नेक्स्ट हम जो है डिस्कस करते हैं वो derived unit. तो derived unit क्या है? These are the unit which are obtained from fundamental units and depends upon it, it is derived from fundamental unit. वैसा यूनिट जो फिजिकल फंडामेंटल फिजिकल यूनिट से डिराइव किया जाता है और फंडामेंटल यूनिट पे डिपेंड करता है, उसको हम लोग बोलते हैं derived unit. जैसे कि अभी हम डिस्कस करेंगे कि derived unit कैसे हम लोग यूनिट को कैसे डिराइव करते हैं। तो एग्जांपल हम बताते हैं आपको। वेलोसिटी, तो वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकंड। तो इसका अपना यूनिट नहीं है वेलोसिटी का, ऐसा थोड़ी है वेलोसिटी का कुछ स्पेशल यूनिट है। तो ये मीटर पर सेकंड जो है तो ये फंडामेंटल यूनिट से आता है। तो मीटर जो है ये डिस्प्लेसमेंट का यूनिट हो गया और सेकंड जो है ये टाइम का यूनिट हो गया। तो मीटर और सेकंड दोनों जो है फंडामेंटल यूनिट है, तो इसीलिए इसको बोला जाता है derived unit को कि the quantity, the fundamental quantity, unit of fundamental quantity जिससे हम डिराइव करते हैं उसको हम लोग derived unit बोलते हैं। वैसा यूनिट जिसको हम लोग फंडामेंटल क्वांटिटी के हेल्प से डिराइव करते हैं उसको हम लोग derived unit बोलते हैं। तो नेक्स्ट हमारा स्पीड है। तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस बाय टाइम। तो डिस्टेंस बाय टाइम, तो डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर और टाइम का यूनिट होता है सेकंड, तो मीटर पर सेकंड। तो ये जो है मीटर और सेकंड जो है ये हमारा फंडामेंटल यूनिट है और फंडामेंटल यूनिट के थ्रू जो हम लोग यूनिट डिराइव करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं derived unit. तो ये सब जितना भी है वो हमारा derived unit है। तो एक्सीलरेशन, एक्सीलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है? वेलोसिटी बाय टाइम। तो वेलोसिटी का कोई अपना यूनिट नहीं होता है, ये फंडामेंटल यूनिट से डिराइव किया जाता है। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है displacement by time by time, तो डी बाई टी स्क्वायर, तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये जो है derived unit हुआ। तो जैसे फोर्स, फोर्स ले लेते हैं हम, तो फोर्स का फॉर्मूला होता है F is equal to M A, तो mass into velocity by time. Acceleration का फॉर्मूला होता है वेलोसिटी बाय टाइम। अभी हम जस्ट निकालें तो मास का unit होता है के जी, जो कि फंडामेंटल unit है, और मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसका तो कोई अपना unit नहीं होता है एक्सीलरेशन का, और ये हम लोग फंडामेंटल unit से डिराइव करते हैं। तो K G metre per second square, K G metre per second square, तो ये हमारा क्या है, derived unit है। नेक्स्ट हमारा है मोमेंटम। तो मोमेंटम का क्या होता है, mass into velocity, P is equal to M V. तो मोमेंटम का भी कोई अपना unit नहीं होता, ये भी डिराइव किया जाता है फंडामेंटल unit से। तो इसका unit क्या हो जाएगा, K G metre per second. Pressure, तो प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स बाई एरिया, तो फोर्स का भी कोई अपना unit नहीं होता है, तो फोर्स का unit जो है वो भी डिराइव किया जाता है फंडामेंटल unit से, K G metre per second square by metre square. तो प्रेशर जो है, प्रेशर का क्या हो जाएगा unit, K G per metre per second square. और नेक्स्ट जो है और वो एक्स्ट्रा unit है वो हमारा supplementary unit है। तो supplementary unit में क्या आता है हमारा, प्लेन एंगल। प्लेन एंगल का unit क्या होता है, रेडियन। अब आपको mind में लग रहा होगा यार एंगल का तो unit डिग्री में हम लोग लेते हैं, तो यहाँ पर जो एंगल हम लोग measurement करते हैं तो वो स्मॉल एरिया के लिए एंगल लेते हैं। सपोज ये ट्रायंगल है और इसका unit ये प्लेन एंगल है हमारा, तो इसका unit जो है हम लोग रेडियन में मेजर, स्मॉल unit जब लेते हैं हम लोग स्मॉल एंगल, तो उसका unit रेडियन में लेते हैं। तो रेडियन को डिग्री में भी कन्वर्ट करने के लिए पाई बाय वन एटी से डिवाइड करते हैं तो वो डिग्री में आ जाता है। तो प्लेन एंगल जो है वो स्मॉल unit ऑफ एंगल है, plane angle. Solid angle, solid तो ट्रायंगल का, सिंपल ट्रायंगल का जब हम लोग एंगल measurement करते हैं तो वो प्लेन एंगल रहता है। और सॉलिड एंगल क्या है, जैसे कोन है हमारा, कोन, तो कोन में जो है इसका एंगल measurement करना रहता है, जैसे इस टाइप से कोन है, तो इसका एंगल जब हम लोग को measurement करना है तो ये तो सॉलिड हो गया। तो सॉलिड एंगल का measurement जब हम लोग करते हैं तो स्टेरेडियन में करते हैं, ये स्मॉल एंगल के लिए किया जाता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलते हैं।